नमस्ते बच्चों। बच्चों, आज हम पाठ क्रमांक सात अ बोध इस पाठ का अध्ययन करेंगे। बोध मतलब क्या? बोध मतलब जानकारी। प्रस्तुत पाठ के द्वारा व्याकरण ज्ञान को बढ़ावा दिया गया है। पाठ में दिए गए वचन, लिंग, व्याकरण क्षमता को बढ़ावा देते हैं। इस पाठ में कुछ शब्दों के एकवचन और बहुवचन रूप तथा कुछ शब्दों के पुल्लिंग और स्त्रीलिंग रूप दिए गए हैं। इनके द्वारा वचन और लिंग का परिचय कराया गया है। बच्चों, अब हम वचन के बारे में जानकारी लेंगे। वचन के कितने भेद होते हैं? दो, एक वचन और बहुवचन। एक वचन मतलब क्या? एक वचन मतलब शब्द के जिस रूप से एक ही प्राणी या पदार्थ का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। जैसे कि लड़का, घोड़ा, पुस्तक आदि। और बहुवचन, बहुवचन मतलब क्या? शब्द के जिस रूप से अधिक प्राणियों या पदार्थों का बोध होता है उसे क्या कहेंगे? बहुवचन। फॉर एग्जाम्पल लड़के, घोड़े, पुस्तकें आदि। अब हम एक वचन और बहुवचन शब्द पढ़ते हैं। टेक्स्ट बुक में देखना है। पहला शब्द दिया है आँख। आँख एक वचन है, बहुवचन है आंखें। नेक्स्ट है पेटी। पेटी एक वचन, उसका बहुवचन क्या है? पेटियां। नेक्स्ट है औषधि। औषधि एक वचन है, बहुवचन है औषधियाँ। नेक्स्ट है पपीता। पपीता एक वचन, पपीते बहुवचन। नेक्स्ट वर्ड है आम। आम एक वचन, उसका बहुवचन आम।
अभी नेक्स्ट है माला। माला एक वचन, बहुवचन है मालाएँ। नेक्स्ट है सिक्का। सिक्का एक वचन है, बहुवचन है सिक्के। नेक्स्ट है तौलिया। तौलिया एक वचन, उसका बहुवचन क्या होगा? तौलिए। ठीक है, अब हम लिंग के बारे में जानकारी लेंगे। लिंग मतलब जेंडर, पता है ना, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। Hindi भाषा में दो लिंग होते हैं, पहला है पुल्लिंग और नेक्स्ट है स्त्रीलिंग। पुल्लिंग मतलब क्या? कि जिस रूप से पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं, जैसे कि पुरुष, लड़का, घोड़ा, मोर आदि। और स्त्रीलिंग मतलब क्या? जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे कि स्त्री, लड़की, घोड़ी आदि। तो बच्चों, अब हम पुल्लिंग शब्द और स्त्रीलिंग शब्द पढ़ते हैं। पहला शब्द कौन सा है देखो, बंदर। बंदर है पुल्लिंग, उसका स्त्रीलिंग है बंदरिया। नेक्स्ट है बिल्ली। बिल्ली स्त्रीलिंग है, उसका पुल्लिंग क्या होगा? बिलाव। नेक्स्ट है सिंह। सिंह पुल्लिंग है, उसका स्त्रीलिंग है सिंहनी। नेक्स्ट है गाय। गाय स्त्रीलिंग है, उसका पुल्लिंग क्या होगा? बैल। नेक्स्ट है हिरन। हिरन पुल्लिंग है, उसका स्त्रीलिंग है हिरनी। नेक्स्ट है नागिन। नागिन क्या है? स्त्रीलिंग शब्द, उसका पुल्लिंग है नाग। और लास्ट है चूहिया। चूहिया स्त्रीलिंग है, उसका पुल्लिंग है चूहा। तो बच्चों, आज हमने इस पाठ में वचन और लिंग के बारे में जानकारी ली। अभी हमारा इस सातवें पाठ में सेकेंड जो पाठ है वो है समान विरुद्धार्थी शब्द।
इस पाठ में समानार्थी और विरुद्धि विरुद्धार्थी शब्दों का परिचय दिया गया है। समानार्थी शब्द मतलब सिनोनिम्स और विरुद्धार्थी शब्द मतलब एंटोनिम्स, अपोजिट वर्ड। तो समानार्थी शब्द मतलब जिन शब्दों का अर्थ समान होता है उन्हें समानार्थी शब्द कहते हैं। तो इस पाठ में चित्रों द्वारा समानार्थी शब्द दिया है। हम लोग देखेंगे पहला समानार्थी शब्द। फर्स्ट है आँख। आँख का समानार्थी शब्द है नेत्र। नेक्स्ट है वृक्ष। वृक्ष का समानार्थी शब्द है पेड़। नेक्स्ट है पंछी। उसका समानार्थी शब्द है पक्षी। नेक्स्ट है पुष्प। पुष्प का समानार्थी शब्द है फूल। नेक्स्ट है द्वार। द्वार मतलब डोर। द्वार का समानार्थी शब्द है दरवाजा। नेक्स्ट है चारपाई। सोते हैं ना हम लोग चारपाई पर, तो चारपाई का समानार्थी शब्द है खटिया। नेक्स्ट है सवेरा। सवेरा मतलब मॉर्निंग, उसका समानार्थी शब्द है सुबह। नेक्स्ट है केश। केश मतलब हेयर, उसका समानार्थी शब्द है बाल। इस प्रकार चित्रों के द्वारा समानार्थी शब्दों को समझाया गया है। आगे हम सीखते हैं विरुद्धार्थी शब्द। विरुद्धार्थी शब्द मतलब अपोजिट वर्ड्स। जो शब्द एक दूसरे का विरोधी अर्थ सूचित करते हैं उन्हें विरुद्धार्थी शब्द कहते हैं। तो देखते हैं अभी हम लोग अपोजिट वर्ड, विरुद्धार्थी शब्द। फर्स्ट है दिन। दिन का अपोजिट वर्ड है रात, डे नाइट मतलब। नेक्स्ट है ऊपर। ऊपर उसका विरुद्धार्थी शब्द है नीचे। नेक्स्ट है कम। कम का अपोजिट वर्ड है अधिक। छोटा। छोटा का विरुद्धार्थी शब्द है बड़ा। नेक्स्ट है गरम। गरम का अपोजिट वर्ड है ठंडा। नेक्स्ट है सुखी। सुखी का अपोजिट वर्ड है दुखी, हैप्पी सैड मतलब। नेक्स्ट है बंद। बंद का अपोजिट वर्ड है खुला, क्लोज्ड ओपन। और लास्ट है आगे। आगे का अपोजिट वर्ड है पीछे, फ्रंट बैक मतलब। तो इस प्रकार बच्चों चित्र के माध्यम से समानार्थी और विरुद्धार्थी शब्द की भी जानकारी हम लोगों ने ली। Thank you.